हेलो, नमस्कार, welcome, सभी का स्वागत है अपने हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, Vacancy Era Education के तहत आज हम एक और railway की अच्छी वैकेंसी की बात करेंगे और भारत के सभी विद्यार्थी इस पोस्ट पे या फिर railway डिपार्टमेंट में नौकरी कर सकते हैं। इसमें दसवीं बारहवीं से लेके कई हद तक क्वालिफिकेशन है, ग्रेजुएशन डिग्री तक के विद्यार्थी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और करना चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी तो आप इसमें आराम से आवेदन कर सकते हैं। एकदम न्यू वैकेंसी है, साउथ क्षेत्र से निकली हुई वैकेंसी है और आपको ऑनलाइन ही जमा करवाना होगा फॉर्म। आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, कम समय के लिए आवेदन होगा, करीबन दस दिन का आपको टाइमिंग मिलने वाला है। दस दिन के अंदर आप इस फॉर्म को जमा करवा सकते हैं। हम लेके चलेंगे विज्ञापन के बारे में। विज्ञापन के तहत पूरी जानकारी आपको देंगे। महिला पुरुष हैं तो सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। आप जानते हैं कि railway ऑल इंडियन वैकेंसियाँ अपडेट करता है, चाहे भले ही भारत के किसी भी क्षेत्र से रहने वाला एक स्टूडेंट हो। तो यहाँ पे हम विज्ञापन की बात करें तो आप देखिएगा इसकी ये विज्ञापन है, साउथ railway railway की हम बात कर रहे हैं। जो तारीख की बात करें तो यहाँ पे इक्कीस अप्रैल को पब्लिक ही हो चुका था, आज बाईस अप्रैल हो चुकी है। और इसका जो हेड क्वार्टर है चेन्नई में, आ, उसकी जॉब लोकेशन वहाँ पे दी हुई है। पैरामेडिकल डिपार्टमेंट से वैकेंसी हैं, इसमें टेक्नीशियन की पोस्टें हैं और ईसीजी टेक्नीशियन की पोस्टें हैं, मेडिकल्स डिपार्टमेंट की पोस्ट हैं, नर्स की पोस्टें हैं। तो यानी कि सबकी यहाँ पे अलग-अलग पोस्टें दी हुई है। यहाँ पे आपको क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं। नर्स, सुपरवाइज़र, ईसीजी टेक्नीशियन और इसमें सपोर्टर, हॉस्पिटल असिस्टेंट, जो इसमें हाउस कीपिंग की है, मेडिकल्स लैब असिस्टेंट की है, यहाँ पे सबकी पोस्टें अपडेट हुई है। और इनके तहत ही देखा जाए तो इनकी क्वालिफिकेशन अलग-अलग दी हुई है और इनकी आयु सीमा भी निर्धारित पोस्ट के अनुसार। जैसे नर्स की हम बात करें तो यहाँ पे बीएससी या डिप्लोमा नर्स के अकॉर्डिंग आपके पास है तो आप इसमें लगा सकते हैं। आपका तीन साल का कोर्स है, यानी कि डिप्लोमा तीन साल का है तो आप इसमें लगा सकते हैं। बीस से चालीस वर्ष तक का विद्यार्थी इस फॉर्म को भर सकता है। फिजिकली अथॉरिटी की बात करें तो बैचलर डिग्री अट्ठारह से तैंतीस वर्ष। ईसीजी टेक्नीशियन टेक्निकल्स की बात करें टेक्नीशियन की, तो यहाँ पे दसवीं बारहवीं की क्वालिफिकेशन मांगी गई है। अगर इससे अधिक तक क्वालिफिकेशन है, लैब असिस्टेंट की डिग्री है, ईसीजी लैब असिस्टेंट टेक्नीशियन की डिग्री है, तो आप अट्ठारह से तैंतीस वर्ष तक का विद्यार्थी फॉर्म को जमा करवा सकता है। नेक्स्ट अगली बात करें तो बीएससी की पोस्टें हैं। यहाँ पे देखिएगा हॉस्पिटल असिस्टेंट हाउस कीपिंग की बात करें तो यहाँ पे ईसीओ में दसवीं पास मांगी गई है, सिर्फ अट्ठारह से तीस वर्ष तक का जो विद्यार्थी है उसमें आवेदन कर सकता है। लैब असिस्टेंट की बात करें तो बारहवीं क्लास की क्वालिफिकेशन मांगी गई है, लेकिन यहाँ पे मैथमेटिक्स की साइंस या क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें फॉर्म जमा करवा पाएंगे। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी होगी। यहाँ पे जो रेडियोग्राफर हैं उनकी हम बात करें तो यहाँ पे बारहवीं क्लास तक की एग्ज़ाम और क्वालिफिकेशन मांगी गई है फिजिक्स केमिस्ट्री के तहत। और यहाँ पे कुछ पोस्टों के लिए बात करें तो यहाँ पे रिजर्वेशन भी दिया जाएगा, एक्सपीरियंस में मांगा गया है कुछ पोस्टों के लिए। तो यहाँ पे ये चीज़ें आपको खुद स्वयं ध्यान रखनी होगी। तो दोस्तों आगे हम विवरण की बात करें तो यहाँ पे देखिएगा, जैसे एस सी एस टी को रिजर्वेशन की पाँच वर्ष की, जबकि जो O B C N C L के अंदर आती है उनको तीन वर्ष की मेडिकल जो सर्टिफिकेट है या फिर मेडिकल एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। सिलेक्शन पास का आपका कैसा सिलेक्शन होगा, आपको बता दें कि किसी प्रकार का कोई रिटन टेस्ट नहीं होगा, इसमें आपका इंटरव्यू बेस के अनुसार सिलेक्शन दिया जाएगा। तो यहाँ पे I hope कि ये चीज़ क्लियर हो चुकी होगी, क्योंकि यहाँ पे सीधी आपको नौकरी मिलने वाली है। दोस्तों ये चीज़ें ध्यान में रखिएगा, आप खूब खुद आप खुद स्वयं इन चीज़ों को ध्यान में रख के आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपको ऑनलाइन वेबसाइट पे जाना होगा। आपको बता दें कि आपको कंटेंट बेस पे रखा जाएगा, उसके बाद जो सितंबर तक है आपको फुल टाइम या फिर उसके अनुसार यहाँ पे सर्विस के अनुसार आपको नौकरी दी भी जा सकती है या फिर आपको यहाँ से हटाया भी जा सकता है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो किसी प्रकार का कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देना होगा। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ से आप लोग आवेदन कर सकते हैं। किसी भी एक वेबसाइट पर आप जाके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तीस अप्रैल से पहले इस फॉर्म को जमा करवाना है। सीधी भर्ती है, आप जल्दी फॉर्म को भरिए और इसकी नौकरी ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सैलरी की बात करें तो ग्रेड पे के अनुसार काफ़ी अच्छी सैलरी है, तो यानी कि आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी पोस्ट है। I hope कि सभी विद्यार्थी को पसंद आया होगा। जिनके पास क्वालिफिकेशन है वो इसमें ज़रूर भर सकते हैं आवेदन, और जिनके पास क्वालिफिकेशन नहीं है तो आप अपने दोस्त वगैरह को शेयर कर सकते हैं, वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतने, अगली वैकेंसी के साथ फिर शुरुआत करेंगे। कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you. जय हिंद दोस्तों।